तो आप देख रहे हैं Asia Telecom, आपका चैनल। दोस्तों आज मैं आपको ओम्स लॉ के बारे में बताना चाहता हूँ। जो भी मेरे मोबाइल रिपेयरिंग के स्टूडेंट्स हैं, जो भी मेरे मोबाइल रिपेयरिंग के टेक्नीशियंस हैं, आज वो इस ओम्स लॉ को समझेंगे और इस ओम्स लॉ को भी अपने मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत छोटा ये वीडियो होने वाला है जिसमें मैं आपको ओम्स लॉ के बारे में बताना चाहता हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं ओम्स लॉ, उसका जो नियम है, उसका जो फॉर्मूला है वो है ampere equal voltage divided by resistor. ठीक है, electrical current equal voltage by resistance. तो इस तरह का ओम्स लॉ का आप ट्रायंगल देख सकते हैं। अब इसको आप इससे रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, आप वोल्टेज निकाल सकते हैं, आप एम्पियर, तीनों चीज़ों को निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले के थ्रू। अगर हम बात करें ओम्स लॉ की, तो ये हमें दिया है German physicist George Siemens basically, और ये हमें जो मिला है 1827 में, जिससे और आप सीधा क्लियर यहाँ पर देख सकते हैं कि सिंपल वर्डों में लिखा हुआ है इट स्टेट द रिलेशनशिप. ये एक रिलेशनशिप है between the current resistance and voltage across the electrical circuit. तो सिंपल है और कुछ इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस बिल्कुल भी नहीं है। हम सीधे जाएंगे ओम्स लॉ पर और निकालेंगे वैल्यू। फॉर एग्जांपल हम समझते हैं कि मान लीजिए हमारे पास एक बैटरी है, ओके, और हमारे पास वो बैटरी है दो वोल्टेज की फॉर एग्जांपल, और हमारा को हम और हमारा एक बल्ब है जो कि जल रहा है, और उस बल्ब में एक सर्किट लगा हुआ है, और उस सर्किट में आप देख सकते हैं कि एक Resistor लगा हुआ है। हमें उस Resistor की वैल्यू निकालनी है। अब हमें पता करना है कि वो Resistor कितने ओम्स का है। फॉर एग्जांपल जब भी, भी हम इस तरह की रिपेयरिंग में जाते हैं तो हम Resistor की वैल्यू नहीं निकाल पाते हैं, बट अगर हमें वोल्टेज का नॉलेज हो, हमें एम्पियर पता हो अपना, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें वोल्टेज पता है, हमारे हमें एम्पियर पता है, पर अब हमें Resistor की वैल्यू निकालनी है कि इस सर्किट में जो Resistor यूज़ किया गया था वो कितने ओम्स का होगा। तो उसके निकालने के लिए सिंपल से आपको थ्योरी यूज़ करनी है, फॉर्मूला ओम्स लॉ का। सो ओम्स लॉ का फॉर्मूला क्या बोलता है, तो जैसे कि मैंने बोला कि हम इससे कुछ भी निकाल सकते हैं। हम एम्पियर की वैल्यू निकाल सकते हैं अगर हमें वोल्टेज और Resistor पता है, हम Resistor की वैल्यू निकाल सकते हैं अगर हमें एम्पियर और वोल्टेज पता है, और हम Resistor की वैल्यू निकाल सकते हैं अगर हमें वोल्टेज और एम्पियर पता है। तो इस केस में हम Resistor की वैल्यू निकालेंगे तो हमारा फॉर्मूला हमें कुछ इस तरह से करना पड़ेगा कि Resistor equal voltage upon ampere, मतलब हमें जो जो हमारा आई है वो नीचे आ जाएगा वोल्टेज के नीचे, और हमारा फॉर्मूला हो जाएगा Resistor equal voltage upon ampere. So अब हम हमारा जो वोल्टेज है वो दो और जो हमारा एम्पियर है वो है एक, तो हम इस अकॉर्डिंग टू फॉर्मूले के हिसाब से इसको सेट करेंगे और जब हम इसका रिजल्ट देखेंगे तो हमें मिलेगा टू ओम्स। मतलब आपको जो Resistor यहाँ पे यूज़ किया गया है वो है दो ओम्स का। और इसी तरीके से दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप भी इस तरह से सर्किट में भी अपना Resistor की वैल्यू निकाल सकते हैं, बट आपको अगर वोल्टेज पता है और एम्पियर पता है तो आप Resistor की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर उस सर्किट में कितना पावर कंजप्शन हो रहा है, क्या उसकी पावर, क्या उसकी खपत है, उसका वाट क्या है, तो वो भी आप निकाल सकते हैं।
तो वाट का फॉर्मूला सिंपल होता है, ये होता है वोल्टेज मल्टीप्लाई एम्पियर। आपको वोल्टेज और एम्पियर को एक दूसरे के साथ आपको मल्टीप्लाई करना होता है। तो यहाँ पर वोल्टेज है दो, एम्पियर है एक, तो टोटल इसका जो कंजप्शन है, टोटल इसका जो खपत है वो है दो वाट। सो, इस तरीके से इस छोटे से फॉर्मूले से आप सर्किट को समझ सकते हैं और धीरे-धीरे इस सर्किट के अंदर आप एक एडवांस लेवल पे जा सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया। छोटे से वीडियो में आपको यही देने का प्रयास किया था। इससे रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.